Good morning student. Myself Hetal Pandya, your Hindi teacher from Shri LG Kakadia secondary school. आज हम हिंदी का प्रथम प्रकरण प्रभु जी तुम चंदन हम पानी पढ़ेंगे। प्रभु जी तुम चंदन हम पानी यह प्रार्थना गीत है। प्रार्थना भगवान से की जाती है। यह रचना रैदास जी की है, जो प्रभु के अनन्य भक्त है। प्रभु जी तुम चंदन हम पानी रैदास जी की कृति है। उनका जन्म सन 1388 में और निधन सन 1518 में अनुमानित है। मतलब कि उनकी जन्मतिथि के बारे में निश्चित नहीं है। कई लोग उनको पंद्रहवीं सदी में मानते हैं, कई लोग उन्हें चौदहवीं सदी में मानते हैं। संत कवि रैदास का परिचय। संत कवि रैदास संत कवि रैदास कबीर के समकालीन महान संत थे। रैदास जी को रविदास के नाम से भी जाना जाता है। यह माना जाता है कि संत रामानंद जी के शिष्यों में से एक थे। ये काशी में रहते थे। वे पढ़े लिखे नहीं थे, मगर उनकी साधना उच्च प्रकार की थी। उनके पदों में अनन्य भक्ति भाव की अभिव्यक्ति है। संत कवि रैदास ने भक्त और भगवान के अटूट संबंध की पुष्टि अपने पदों में की है। आत्मा परमात्मा का मिलन सोने में सुगंध की भांति उत्तम बतलाया है। उनके बहुत से पद लोकप्रिय है। उनमें उनके कुछ पद गुरु ग्रंथ साहब में संग्रहित है। बोलचाल की सरल सहज भाषा में 200 से अधिक पद है। यहाँ संकलित पद में रैदास जी कहते हैं कि प्रभु जी हर हाल में मैं आपके निकट रहना चाहता हूँ। मुझे आपकी भक्ति से प्रभुमय बनना है। मैं आपका दास आपकी प्रतीति चाहता हूँ। यहाँ आत्मा और परमात्मा का अद्वैतता का वर्णन है। अब हम कविता का वांचन करेंगे, फिर उनका भावार्थ समझेंगे। प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, जाकी अंग अंग बास समानी। प्रभु जी कहते हैं कि भगवान जो है वो चंदन है और भक्त है वो साधारण पानी है। प्रभु जी तुम घन वन हम मोरा, जैसे चितवत चंद चकोरा। प्रभु जी घन है मतलब काले बादल है और रैदास जी है मोर है। प्रभु जी तुम दीपक हम बाती, जाकी ज्योति भरे दिन राती। प्रभु जी दीपक है और रैदास जी है वो ज्योत है जो दिन रात प्रकाश फैलाते हैं। प्रभु जी तुम मोती हम धागा, जैसे सोनही मिलत सुहागा। प्रभु जी अमूल्य मोती है और भक्त रैदास जी है वो धागा है, जैसे सोना ही मिलत सुहागा, मतलब कि सोने में जैसे प्रक्रिया होने के बाद जो सोना एकदम चमकता है उसी तरह उसकी बात की है। प्रभु जी तुम स्वामी हम दासा, ऐसी भक्ति करे रैदासा। इस पोएम का भावार्थ हम पढ़ेंगे। कविता का भावार्थ। प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, जाकी अंग अंग बास समानी। कवि रैदास जी कहते हैं कि प्रभु आप चंदन हैं तो मैं साधारण जल हूँ, जो चंदन के मेल से सुगंधित हो गया है। चंदन का गुण क्या है? चंदन है वो उत्तम कोटि का है जो घिस कर अपनी सुगंध सबको देता है। उसी तरह वो चाहते हैं कि चंदन है वो ईश्वर है और जो पानी है जिसके साथ मिलकर चंदन सुगंधित होता है, तो वो ईश्वर के साथ मिलकर भक्ति भाव में लीन होना चाहते हैं। कहते हैं मेरा मन और शरीर आपके कण कण में बस गए हैं। हे प्रभु आपके प्रति मेरा समर्पण भाव चंदन के साथ पानी जैसा है। प्रभु जी तुम घन वन हम मोरा, जैसे चितवत चंद चकोरा। हे ईश्वर आप ऐसे घने बादल के समान है जिसके दर्शन करके मेरा मन मोर बनकर नाचने लगा है। जैसे वर्षा ऋतु में काले काले बादल छा जाते हैं, उसे देखकर मोर नाचने लगता है, खुश होता है। उसी प्रकार रैदास जी भगवान के दर्शन करके प्रसन्न हो जाते हैं और प्रभु को कहते हैं जिस तरह जिस जैसे चितवत चंद चकोरा, हे प्रभु जिस तरह चकोर पक्षी चंद्रमा को देखकर प्रसन्न होता है, उसी प्रकार रैदास जी भगवान को देखकर प्रसन्न हो जाते हैं। वो उनको निहारते रहते हैं। वो कहते हैं कि मैं भी आपके दर्शन में लीन हो जाता हूँ। मैं यही चाहता हूँ कि सदा आपकी भक्ति में मैं तन्मय होकर आपके दर्शन करता रहूँ। प्रभु जी तुम दीपक हम बाती, जाकी ज्योति बरे दिन राती। रैदास जी कहते हैं कि आप दीपक है, मैं बाती हूँ। कवि कहना चाहते हैं कि आप ऐसे दीपक है जिसकी ज्योति दिन रात जलती रहती है। मैं स्वयं को धन्य मानता हूँ क्योंकि मैं उस दीपक की बाती हूँ जो सदा जलती रहती है। जिस प्रकार मानव शरीर में परमात्मा रूपी जीव रहता है, उसी प्रकार रैदास जी कहते हैं कि बाती जलकर अन्य लोगों को प्रकाशित करती है, उसी तरह वह खुद जलकर ईश्वर रूपी प्रकाश को फैलाना चाहते हैं। प्रभु जी तुम मोती हम धागा, जैसे सोन ही मिलत सुहागा। हे ईश्वर, आप अमूल्य मोती हैं और मैं साधारण धागा हूँ, जिससे जिसमें मूल अमूल्य मोती पिरोए जाने के कारण धागे में धागे का मूल्य बढ़ जाता है। रैदास जी कहते हैं, आपके साथ जुड़े रहने से मुझे आनंद की प्राप्ति होती है। मोती और धागे के जैसा संबंध जोड़कर वो ईश्वर के पास रहना चाहते हैं, इस ईश्वर का निकट्य पाना चाहते हैं, उनसे जुड़े रहना चाहते हैं। वे ईश्वर के साथ बने संबंध को सोने के साथ सुहागे की तरह देखते हैं। सोने के साथ जब सुहागा मिलता है तब लोग उनको पसंद करते हैं। सोने के मिश्र धातु के टुकड़े हम पहन नहीं सकते, उन पर प्रक्रिया होने के बाद आभूषण बन जाए तब हम उन्हें पसंद करते हैं। उसी प्रकार रैदास जी भक्त बनकर अपना जीवन सार्थक बनाना चाहते हैं। अंतिम पंक्ति में, प्रभु जी तुम स्वामी हम दासा, ऐसी भक्ति करे रैदासा। वो सभी उदाहरणों से यही कहना चाहते हैं कि भगवान जो है वो महान है और मैं एक निम्न कक्षा का मानव हूँ। मतलब कि भगवान बहुत बड़े हैं और मैं बहुत छोटा हूँ। प्रभु आप स्वामी हैं और मैं आपके चरणों का तुच्छ दास हूँ। वे कहते हैं कि आप हमारे मालिक हैं और मैं आपका सेवक हूँ। इस प्रकार रैदास जी प्रभु भक्ति में लीन रहना चाहते हैं। अब हम स्वाध्याय और शब्दार्थ पढ़ेंगे। स्वाध्याय के पहले शब्दार्थ। बास, बास मतलब गंध, सुगंध। मोरा मतलब मोर, घन बादल। बरे એટલે जलना। दासा, दास। सुहागा एक तरह का खनिज पदार्थ। चकोर तीतर जैसा पक्षी जो चंद्र की ओर देखता रहता है। चितवत देखना। स्वाध्याय। प्रश्न एक, निम्नलिखित प्रश्नों के एक एक वाक्य में उत्तर लिखिए। प्रभु चंदन है तो भक्त क्या है? प्रभु चंदन है तो भक्त पानी है।
भक्त दीपन बनकर क्या चाहता है? भक्त दीपक बनकर प्रकाश फैलाना चाहता है। सोने का महत्व कब बढ़ता है? सोने का महत्व जब उसमें सुहागा मिलता है तब बढ़ता है। प्रभु जी बादल है तो भक्त क्या है? प्रभु जी बादल है तो भक्त मोर है। प्रभु जी आ, मोती है तो भक्त क्या है? प्रभु जी मोती है तो भक्त धागा है। भक्त बाती बनकर क्या चाहता है? भक्त बाती बनकर चलना चाहता है। प्रश्न पे निम्नलिखित प्रश्नों के दो तीन वाक्यों में उत्तर लिखिए। भक्त किन किन उदाहरणों द्वारा समझाना समझाता है कि प्रभु मैं प्रभु के निकट हूँ, अपने शब्दों में लिखिए। भक्त अपने आप को उत्तर, भक्त अपने आप को प्रभु के निकट होने की बात समझाने के लिए विभिन्न प्रतीकों का सहारा लेता है, जिस जिनके उदाहरण निम्नलिखित है। चंदन पानी, घन मोर, दीपक बाती, मोती धागा तथा स्वामी और दास का समावेश होता है। प्रश्न ત્રણ उचित जोड़े बनाए। चंदन तो पानी, घन वन तो मोरा, दीपक तो ज्योति, सोना सुहागा, भक्त तो रैदास। इस तरह हम यह प्रकरण समाप्त करते हैं। आपको ये क्वेश्चन आंसर और सब फेयर बुक में अच्छे से लिखना है।